यार, आज कल बाहर कितना पल्यूशन वो रखा है? मेरे कपरे भे भी कितना डस्ट हो गया है? लेकिन वेट, सिर्फ इतनी तीर में अगर मेरे कपरों में इतनी डस्ट हो गई है, तो हम तो 24-7 पल्यूटेड एंवारिमेंट में सास लेते हैं, इससे हमारी लंग्स पे कितना एफेक्ट पड़ता होगा? और उनका क्या? चो लोग स्मोक भी करते हैं? मतलब पल्यूशन के साथ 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 स्मोकिं उनके लंग्स को एगदम खराब कर देगी. उनके लंग्स तो बाकी लोगों के लंग्स से और भी ज्यादा खराब है. मैं अपने कप्रे को साफ कर सकती हूँ, लेकिन लंग्स को मैं लंग्स को प्यूरिफाई और डिटोक्सवाई करने में बहुत हेल्प करेगा. ये स्मोक और पल्यूशन की वज़ा से डैमेज होने वाले टिशूज को हील करने में भी हेल्प करता है. ये आपके लंग्स को स्ट्रॉंग तो बनाता ही है, साथी साथ लंग्स की ही है क्योंकि ये 100% नाच्रल है. अब मैं आपको ये बता देती हूँ कि इसको कौन-कौन ले सकता है और कैसे लेना है. तो आप इसे मौनिंग और इवनिंग में खाना खानी से पहले एक या दो कैपसूल ले सकते हो. और 18-45 ये एज के लोग इसे ले सकते है.